टौक जिले के देवलिक्षेतर के बिसलपूर्बान दक्षेतर के पानी में डूब जाने से एक युवक के शव को परशासन आखिरकार निकाल ही लिया है दूनी प्थाना प्रभारी नरेश कवर ने बताया कि बूंदी निवासी रोहन भाटिया राज महल के पास बनास नदी में दोस्तों के साथ पिक्निक मनाने गया था जहां दोस्तों के साथ नहाते समय रोहन गहरे पानी में चला गया और इसमें डूबने से उसकी मौत हो गई करीब एक घंटे की कड़ी मशकत के बाद अशव को पानी से परशासन ने बाहर निकाल लिया